मित्रों नमस्ते, आइए हम बलराम चौरसिया लॉजी बीएल नॉलेज पॉइंट में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो आज के वीडियो में हम लेके आए हैं ENGLISH GRAMMAR का महत्वपूर्ण part, part of speech. Speech का मतलब होता है भाषण, आप जो भी बोलते हैं उसको स्पीच कहते हैं। तो इसका परिभाषा क्या है? All words are divided into eight parts according to their works and usage in sentences. This classification is called part of speech. अर्थात सभी शब्दों को उनके कार्य और प्रयोग के अनुसार सेंटेंस में, वाक्य में उनके कार्य और प्रयोग के अनुसार आठ भागों में बांटा गया है। इसी बंटवारे को पार्ट ऑफ स्पीच कहा जाता है। तो ये आठ पार्ट कौन-कौन हुए? पहला हुआ नाउन। नाउन किसी भी नाम को आप नाउन कहते हैं, जैसे राम हो गया, रमन हो गया, सीता हो गया। प्रोनाउन हो गया, नाउन के बदले जिसका प्रयोग होता है उसको प्रोनाउन कहते हैं, जैसे ही, सी, इट हो गया। वर्ब हो गया, किसी भी कार्य को वर्ब कहते हैं, क्रिया कहते हैं, जैसे रीड हो गया पढ़ना, राइट लिखना हो गया। एडवर्ब हो गया, जो क्रिया की विशेषता, विशेषता बतलाता है, एडवर्ब उसको क्रिया विशेषण कहते हैं, जैसे स्लोली रन, धीरे धीरे दौड़ना, दौड़ने का विशेषता बता रहा है धीरे धीरे। एडजेक्टिव देखिए, विशेषण, विशेषण का मतलब जो नाउन या प्रोनाउन का, नाउन और प्रोनाउन का विशेषता जो बतलाता है उसको एडजेक्टिव कहते हैं। जैसे good boy, Raman is a good boy, तो बॉय का विशेषता बतलाता है कि लड़का अच्छा है। कंजंक्शन देखिए, दो शब्दों को जोड़ने वाले को या दो वाक्यों को जोड़ने वाले को कंजंक्शन कहते हैं, जैसे एंड हो गया, और हो गया, राम एंड रमन हो गया, राम एंड सीता हो गया, दो शब्दों को जोड़ रहा है, एंड ये हो गया आपका कंजंक्शन। उसके बाद प्रीपोजिशन, जो नाउन और प्रोनाउन के पहले जिसका प्रयोग होता है उसको प्रीपोजिशन कहते हैं। प्रीपोजिशन जिसका स्थान पहले हो, पूर्व सर्ग, जैसे हो गया in Patna, on land, on table, ये सब हो गया नाउन के पहले प्रयोग होता है, नाउन प्रोनाउन के पहले जिसका प्रयोग होता है उसको प्रीपोजिशन कहते हैं। इंटरजेक्शन विस्मयादिबोधक होता है, इसमें खुशी दुख को बोध करने वाले शब्दों का चयन होता है, जैसे हाय हो गया या हुर्रा हो गया या सॉरी हो गया, ये सब आते हैं इंटरजेक्शन में। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में इस सबको आठों पार्ट को डिटेल पढ़ेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।